Hello everyone, welcome to InspiredMechanical. ये वीडियो है हमारा थर्ड पार्ट, जो कि गवर्नमेंट जॉब के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है टॉम और सोम के, वो डिस्कस करने जा रहे हैं हम। इससे पहले मैं दो वीडियो अपलोड कर चुका हूं, तो वो भी आप ज़रूर देखिए, उसके बाद इस तीसरी वीडियो पे आप आएँ। देखिए, पहला ही क्वेश्चन है, a kinematic pair can not be classified on the basis of. किस क्राइटेरिया पे काइनेमेटिक पेयर को हम क्लासीफाई नहीं कर सकते? देखिए, चार ऑप्शन दिए हैं। फोर्थ ऑप्शन देखिए, types of relative motion between the links. ये तो लिंक्स की डेफिनेशन है ही कि जब एक लिंक मूव करेगा उसके रिलेटिवली दूसरा मूव करता है और किसी कंस्ट्रेंट मोशन में रहे तभी काइनेमेटिक पेयर बनता है। तो इसके बेसिस पे तो क्लासिफिकेशन होती ही है। नंबर ऑफ कनेक्टेड लिंक्स रहेगा तो इस पे आप बाद में आएंगे। नंबर ऑफ कंस्ट्रेंट्स भी रहते हैं, हम बारी बारी से किसी किसी लिंक को फिक्स भी कर सकते हैं और फिर डिज़ायर्ड मोशन भी मिलती है, वो हमारा मैकेनिज्म बन जाता है। नेचर ऑफ कॉन्टैक्ट, देखिए पॉइंट कॉन्टैक्ट है हमारा और सरफेस कॉन्टैक्ट है, रैपिंग पेयर बनते हैं, ये फर्स्ट है। लेकिन जो थर्ड क्लासिफिकेशन है ना, नंबर ऑफ कनेक्टेड लिंक्स, ये नंबर ऑफ कनेक्टेड लिंक्स, ऐसी कोई क्लासिफिकेशन हमारी नहीं होती है जिसके बेसिस पे हम कह सकें कि हमारे पेयर्स को हम क्लासीफाई करते हैं। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन देखिए, which law states that the length of the shortest and longest links should not be greater than the sum of other two links in the four bar mechanism. देखिए फोर बार मैकेनिज्म किस तरीके से बनता है, सबसे पहले ये देखते हैं। ये देखिए फोर बार लिंक कुछ इस तरीके से होगा, चार लिंक रहेंगे तो हम इसको फिक्स कर देते हैं, ठीक है। ये हमारा स्मॉलेस्ट लिंक है और ये हमारा दिख रहा है लार्जेस्ट लिंक लग रहा है कुछ, ये रिमेनिंग टू रह जाएंगे। तो किस साइंटिस्ट ने या किस लॉ ने ये कहा कि स्मॉलेस्ट प्लस लार्जेस्ट जो हैं वो क्या नहीं हो सकते, ग्रेटर देन नहीं हो सकते, ठीक है ना। Should not be greater than किससे, रिमेनिंग टू, जो बाकी के बच्चे दो हैं उनसे ये स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट की लेंथ जो है ज़्यादा नहीं हो सकती। ऐसा कहा था एक बहुत ही बड़े साइंटिस्ट ग्रेशोफ ने। ग्रेशोफ्स लॉ जो है आपका, उसकी स्टेटमेंट ही यही है कि एक फोर बार चेन मैकेनिज्म के अंदर क्या रहता है, स्मॉलेस्ट और जो लार्जेस्ट लिंक की लेंथ है वो रिमेनिंग टू से ज़्यादा नहीं हो सकती। उसके बाद फिर फर्दर और क्लासिफिकेशन आते हैं, इसके केसेस हैं अलग अलग कि हम स्मॉलेस्ट लिंक को एडजेसेंट टू फिक्स करें तब किस तरीके के हमें मैकेनिज्म मिलते हैं और इनपुट और यहाँ आउटपुट मिलती है, ये आपका कपलर रोड रह जाता है। तो वो अलग केस है, लेकिन अभी फ़िलहाल ये पूछा है कि ग्रेशोफ लॉ ने ऐसा कहा था, तो ये आपको पता होना चाहिए। अब देखिए, which of the following is used for controlling energy fluctuations in an engine. किसी भी इंजन के अंदर फ्लक्चुएशंस को कंट्रोल करने के लिए क्या यूज़ होता है हमारा, सिंपल सा डेफिनेशन है, फ्लाईव्हील हम यूज़ करते हैं जो कि फ्लक्चुएशंस को कंट्रोल करता है, एनर्जी की फ्लक्चुएशंस को। आपने याद हो टी थीटा डायग्राम पढ़ा हो तो उसके अंदर इस तरीके से फ्लक्चुएशंस आती हैं, ये कभी मीन, मीन एनर्जी से ऊपर मिलती है, कभी मीन एनर्जी से ज़्यादा मिलती है, कम या ज़्यादा। तो इन फ्लक्चुएशंस को कौन कंट्रोल करता है? टी थीटा डायग्राम बोलते हैं इसको। इन फ्लक्चुएशंस को कंट्रोल करता है हमारा कौन? फ्लाईव्हील। तो फ्लाईव्हील इसका आंसर हो जाएगा। बहुत सिंपल क्वेश्चन है। Which of the following is not a function of flywheel? Flywheel का प्राइमरी फंक्शन क्या है? तो देखिए, ये तो आपने डेफिनेशन वाइज पढ़ा ही होगा, store and release energy during the work cycle. जिस वर्क साइकिल में आपको डिजायर्ड से ज़्यादा एनर्जी मिले उसमें क्या कर लेगा, एनर्जी को स्टोर कर लेगा, और उसके रेस्ट ऑफ द स्ट्रोक में, अगले स्ट्रोक में क्या करेगा, जिसमें हमें एनर्जी कम मिलती है उसमें क्या करेगा, एनर्जी को रिलीज कर देगा। उसके बाद देखिए, reduce power capacity of the electric motor, उसके बाद reduce amplitude of speed fluctuations, लेकिन रिड्यूस इंजन स्पीड, इंजन की स्पीड को किसी भी हाल में कम नहीं कर पाएगा हमारा फ्लाईव्हील। बाकी सबको तो देख लेंगे, बाकी सब तो ये फंक्शन है इसके, लेकिन रिड्यूस इंजन स्पीड हमारा फंक्शन इसका नहीं है, ठीक है ना। तो ये आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, what is the length of belt with diameter D one and D two and at a distance of x meter apart is connected by means of open belt drive. Open belt drive के अंदर क्या रहता है बेटा, ध्यान से देखिएगा, ये रहती है आपकी ड्राइविंग पुली और इधर रहेगी आपकी ड्रिवन पुली। ऐसा ही क्वेश्चन है कल वाली वीडियो में भी था आपकी, में जो मैंने अपलोड की थी। तो देखिए, ये ड्राइविंग पुली है, ये ड्रिवन पुली है, आपकी दोनों ही पुली जब एक ही दिशा में घूमती हैं तो वो कहलाता है हमारा ओपन बेल्ट ड्राइव, ठीक है। ओपन बेल्ट ड्राइव एक ये रहता है, एक क्रॉस बेल्ट ड्राइव भी रहता है। उसके अंदर क्या रहता है कि ड्राइविंग पुली जिस दिशा में घूम रही होगी ये उसके विपरीत दिशा में घूमती है, तो उसके अंदर क्रॉस बेल्ट ड्राइव, ये इस तरीके से क्रॉस का साइन बना होता है बीच में, अगर आपको फिगर वाइज देखना हो। लेकिन अभी क्या पूछा है कि ओपन बेल्ट ड्राइव के अंदर अगर दोनों ही ड्राइविंग और ड्रिवन शाफ्ट के बीच की दूरी एक्स मीटर अपार्ट है, एक्स मीटर की दूरी है, तो उनकी बेल्ट की लंबाई कितनी रहेगी? देखिए, उसकी बेल्ट की लंबाई रहेगी pi D one plus D two into two X plus D one minus D two upon four X का होल स्क्वायर। तो ये फॉर्मूला हो जाएगा थर्ड वाला, थर्ड वाला आपका राइट आंसर हो जाएगा। और क्रॉस बेल्ट का कौन सा फॉर्मूला रहेगा आपका, जिसके अंदर आपका प्लस आ जाएगा, बाकी सब कुछ तो सेम रहेगा। ये वाला फॉर्मूला ये क्रॉस बेल्ट ड्राइव का है। ओपन बेल्ट ड्राइव कौन सा है, थर्ड। अब अगर आपको फॉर्मूला याद करने में दिक्कत होती है तो ये शुरू का पार्ट ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। शुरू में तो यहाँ तो प्लस रहता ही है, एंड में जिसमें प्लस रहेगा वो क्रॉस बेल्ट, क्योंकि क्रॉस बेल्ट ड्राइव के अंदर लेंथ ऑफ बेल्ट हमारी ज़्यादा रहती है, क्योंकि ज़्यादा हमारा आर्क ऑफ सेंटर पे एंगल बनता है, ज़्यादा देर तक या ज़्यादा एरिया कॉन्टैक्ट में रहता है बेल्ट का पुली के साथ, ठीक है। और ओपन बेल्ट ड्राइव में कम रहता है, तो इसमें माइनस का साइन यूज़ होता है। इस तरीके से फॉर्मूला आपने याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the mechanism obtained by fixing the slider pair in slider crank chain mechanism. Slider crank chain mechanism के अंदर सिंगल स्लाइडर की बात कर रहा है। देखिए single slider crank chain mechanism के अंदर अगर हम एक लिंक को फिक्स कर दें, वो लिंक कौन सा होना चाहिए, स्लाइडिंग पेयर। स्लाइडिंग पेयर को अगर हम फिक्स करेंगे तो हमें कौन सा मैकेनिज्म मिलता है। देखिए आपने अगर डेफिनेशन वाइज इसकी क्लासिफिकेशन पढ़ ली, पढ़ ली है तो बुल इंजन होता है, जिसको आप हैंडपंप भी बोलते हैं, ठीक है ना। बुल इंजन जो है आपका, उसके अंदर ऐसा रहता है कि आप हमने किसको फिक्स कर सकते हैं, स्लाइडिंग पेयर को फिक्स करते हैं, फिर हमें ये वाला <clears throat> उसका इन्वर्जन मिलता है। देखिए अगला सवाल है, what type of gear is use to connect two intersecting shaft. दो इंटरसेक्टिंग शाफ्ट्स को कनेक्ट करने के लिए कौन सा गियर यूज होता है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। देखिए अगर मैं बना दूं यहाँ पे ये वाला गियर इस तरीके से, ठीक है, और इसी के साथ मेरा गियर कौन सा एंगेज रहेगा, ये वाला, ठीक है, और ये रहेगा उसका एक्सिस, और ये इस गियर का एक्सिस रहेगा, तो दोनों के एक्सिस काट रहे हैं एक दूसरे को, तो ये गियर कौन सा रहता है, यहाँ ऐसे टीथ रहते हैं इसके, ठीक है, इस गियर को हम बोलते हैं बेवल गियर, और दोनों ही गियर का साइज सेम हो जाए तो माइटर गियर्स भी बोल देते हैं। तो ये बेवल गियर जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिसके अंदर आपकी जो दो कनेक्टिंग शाफ्ट हैं वो दो एक दूसरे को काटती हैं, ठीक है, इंटरसेक्ट करती हैं, और अच्छी बात यह है कि 90 डिग्री के एंगल पे काट रही हैं, तो ये बेवल गियर है, ठीक है ना। तो अगला सवाल देखते हैं, which question which sorry which equation does not provide the velocity ratio of the gear. कौन सी जो इक्वेशन है वो वेलोसिटी रेशियो को प्रोवाइड नहीं करती। देखिए डायमीटर भी रहता है, pitch circle diameter, number of teeth भी रहते हैं, एंगुलर स्पीड भी रहती है, ये तीनों ही तो रहते हैं, लेकिन ये हमारा बेल्ट के अंदर यूज़ होता है, लेकिन गियर के अंदर ये N one by N two use नहीं होता। तो ये हमारा देखो डज नॉट पूछा है इसने, ठीक है, तो गलती ना होने पाए, डज नॉट में N one by N two आएगा क्योंकि बेल्ट ड्राइव का रहता है स्पीड का रेशो, ठीक है, यहाँ वेलोसिटी रेशो पूछा है इसने, स्पीड रेशो नहीं पूछा आपसे। देखिए a governor is said to be isochronous, किसी भी गवर्नर को आइसोक्रोनस कब बोलते हैं, ये एग्जामिनर आपसे चेक करना चाह रहा है। व्हेन इट्स इक्विलिब्रियम स्पीड, जब इसकी इक्विलिब्रियम स्पीड सभी रेडियस ऑफ रोटेशन पे क्या होने लग जाए, कांस्टेंट होने लग जाए। डेफिनेशन अगर आपने अच्छे से पढ़ ली है फ्लाई गवर्नर वाली यूनिट की, तो उसके अंदर ऐसा रहता है कि सभी इक्विलिब्रियम स्पीड्स के ऊपर, यानी हर एक रेडियस ऑफ रोटेशन के ऊपर अगर हमें एक ही इक्विलिब्रियम स्पीड मिले, कांस्टेंट मिले, तो वो कहलाता है हमारा कौन सा गवर्नर, आइसोक्रोनस गवर्नर। ये डेफिनेशन वाइज सवाल है, कोई ज़्यादा ट्रिक नहीं है इसमें। देखिए which of the governor is a dead weight type of governor. देखिए सबसे पहले वाट गवर्नर यूज हुए थे हमारे, ठीक है, वाट गवर्नर के अंदर क्या रहता था, हमारी स्लीव की फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा रहती थी, स्पिंडल के ऊपर इस तरीके से यहाँ पे स्लीव लगी होती है, ठीक है, इस स्लीव से क्या जुड़े होते हैं हमारे आर्म जुड़े होते हैं और आर्म से के ऊपर लगी होती है आपकी बॉल। तो जब इस स्पिंडल के ऊपर इस तरीके से मूवमेंट होती थी मिनिमम और मैक्सिमम स्पीड के ऊपर, जब ये रोटेट करता है हमारा स्पिंडल, तो स्लीव की मूवमेंट क्या रह जाती है, बहुत ज़्यादा होने लग जाती है। तो इसी वजह से वाट गवर्नर हमारा फेल हो गया था, ठीक है ना। मिनिमम और मैक्सिमम स्पीड के ऊपर इस ये वाली जो चीज़ है नीचे बनाई मैंने, इसको स्लीव बोलते हैं, ठीक है। स्लीव की मूवमेंट बहुत ज़्यादा होने लग गई थी, इस वजह से गवर्नर टिक नहीं पाया। तो हमने इसको रिमूव करने के लिए इस ड्रॉबैक को क्या किया, एक डेड वेट रख दिया इसके ऊपर। यहाँ पे, यहाँ पे क्या रखते हैं हम, एक डेड वेट रख देते हैं। तो उसी सवाल का जवाब मांग रहा है, कौन से गवर्नर में हम डेड वेट रखते हैं। डेड वेट रखते हैं हम कौन से गवर्नर में, पोर्टर गवर्नर में, ठीक है। पोर्टर गवर्नर के अंदर रखते हैं हम अपना डेड वेट। हार्डनल में तो स्प्रिंग यूज होता है। देखिए, a Watt governor is working has a height of two metre. एक कोई वाट गवर्नर है, उसकी हाइट कितनी है, दो मीटर है। दो मीटर तक उसका स्लीव लिफ्ट हुआ, ठीक है ना। Calculate the speed in RPM of the governor. Speed हमें फाइंड आउट करनी है, तो करेंगे क्या, वाट गवर्नर की स्पीड का फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, बहुत सिंपल है, N square is equal to eight nine five upon H, ये फॉर्मूला रहता है, ठीक है। Eight nine five upon H, अब एच की वैल्यू कितनी दे रखी है, दो मीटर दे रखी है। एट नाइन फाइव अपॉन आप टू करेंगे तो ये आ जाएगा अराउंड four four seven point five आ जाएगा, और इसका अंडर द रूट करेंगे जब तो एन की वैल्यू आ जाएगी हमारी कुछ इक्कीस पॉइंट पंद्रह आएगी। तो नियरेस्ट जो क्लोज आंसर है, जो ठीक है, वो है इक्कीस पॉइंट चौदह। तो ये आंसर हमारा ठीक हो जाएगा, राइट। उसके बाद देखते हैं the ability of a body to absorb energy. किसी भी बॉडी की ऐसी एबिलिटी जिसमें वो एनर्जी एब्जॉर्ब करे and to deform plastically without fracturing, यानी फ्रैक्चर होने से पहले, ठीक है ना, फ्रैक्चर होने से पहले बॉडी कितनी एनर्जी एब्जॉर्ब करती है, इस एबिलिटी को क्या बोलते हैं। अगर मैं बिल्कुल हिंदी में अनुवाद करूं इस सवाल का, तो उसको बोलते हैं बेटा टफनेस, ठीक है ना। टफनेस उसको बोलते हैं कि फ्रैक्चर होने से पहले कोई भी, जैसे हम बोलते हैं ना कोई इंसान कितना टफ है, जो कि क्या करता है, विदस्टैंड करता है, उसके अंदर कोई आप लोड लगाएं तो फ्रैक्चर नहीं होता। फ्रैक्चर होने से पहले पहले की जो एनर्जी है बॉडी ने जो एब्जॉर्ब की, उसको बोलते हैं टफनेस, राइट। तो अगला सवाल है, which type of support has single reaction component. Single reaction component कौन से हमारे सपोर्ट में मिलता है। ये देखिए, सबसे पहले मैं इसका आंसर तो बता दूं, सबसे पहले इसका आंसर रहेगा रोलर सपोर्ट, ठीक है। अब रोलर सपोर्ट के अंदर सबसे पहले देख लेते हैं, इस तरीके से रोलर सपोर्ट रहता है, यहाँ पे मेरी बीम इसके साथ जुड़ी होगी, ठीक है। तो बीम जुड़ी होगी तो नीचे इस सपोर्ट को मान लेते हैं ये सरफेस है, इसके ऊपर रोलर सपोर्ट रखा है, तो रोलर सपोर्ट रहेगा तो ये लेफ्ट और राइट तो मूव कर ही सकता है, तो ये मोशन पॉसिबल है इसके अंदर। इसके अलावा इस ये बीम के अराउंड इस तरीके से भी मूव कर सकता है, ये मोशन भी इसकी पॉसिबल है इस इस दिशा में, लेकिन ये अब सरफेस को छोड़ नहीं सकता, इस दिशा में नहीं जा सकता। तो अगर हमें ये देखना है कि कितने सपोर्ट रिएक्शन मिलेंगे तो आपको करना क्या होगा, सिंपली ये देख लीजिए कि कितने मोशन ब्लॉक हो गए हैं मेरे सपोर्ट के ऊपर। देखिए ये मोशन हो सकता है इस दिशा में, इस दिशा में भी मोशन हो सकता है, लेकिन तीसरी दिशा कौन सी है, एक ही डायरेक्शन है। इस दिशा में हमारी मोशन ब्लॉक हो गई है तो सिर्फ एक ही रिएक्शन सपोर्ट मिलेगा। ये रिएक्शन हॉरिजॉन्टल और इस तरीके से मूवमेंट वाला जो रिएक्शन है वो हमारा नहीं मिलेगा, क्योंकि उस दिशा में मूवमेंट हो सकती है तो वहाँ कोई रिएक्शन नहीं मिलेगी। तो एक ही आपका सिंगल रिएक्शन कंपोनेंट कौन से में मिलता है, रोलर सपोर्ट में मिलता है। देखिए what is the normal stress on a bar of a cross section with side B on which load P is applied at an angle of 30 degree from the horizontal. देखिए एक हमारी क्या है, बार है इस तरीके से, जिसकी क्या है, रेक्टेंगुलर बार है। ये रेक्टेंगुलर बार है तो इसके ऊपर लोड लग रहा है। लोड कितने एंगल पे लग रहा है, ये लोड लग रहा है P, और एंगल देखिए हॉरिजॉन्टल के साथ कितना बना रहा है। हॉरिजॉन्टल के साथ बोला है इसने, वर्टिकल के साथ नहीं, नहीं तो फिर अलग सवाल हो जाता है। 30 डिग्री का एंगल बना रहा है इस तरीके से लोड, और रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन है, रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन है तो इस तरीके से है, ये रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन है तो इसका बी साइड का नाम दे रखा है बी, तो एरिया तो आप निकाल लेंगे, एरिया कितना हो जाएगा, बी स्क्वायर हो जाएगा एरिया। ये एरिया कितना आ गया, बी स्क्वायर। अब लोड की वैल्यू, स्ट्रेस की वैल्यू निकालनी है तो स्ट्रेस क्या रहता है आपका, हाँ नॉर्मल स्ट्रेस की वैल्यू निकालनी है। नॉर्मल स्ट्रेस कौन सी रहेगी आपकी, ये वाली अलोंग the axis, ठीक है, इस एक्सिस के, तो पी कोस थीटा ये कंपोनेंट हो जाएगा और ये कौन सा हो जाएगा, पी साइन थीटा। तो P cos theta upon area, P cos theta upon area, area कितना है, बी स्क्वायर है, ठीक है, पी कोस थीटा है ना, कोस थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, कोस थीटा की वैल्यू हो जाएगी, थीटा की वैल्यू कितनी दे रखी है थर्टी डिग्री, कोस थर्टी कितना होता है under root three by two, तो under root three by two P B square, तो under root three P by two B square है, सॉरी, ये थर्ड आंसर हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, राइट। अब चलते हैं अगले सवाल के ऊपर। The equivalent length of column when one end is fixed and other is free. Equivalent length of column हमने बतानी है, कब बतानी है, जबकि हमारा कॉलम का एक एंड हो जाए फिक्स और दूसरा क्या हो जाए, फ्री हो जाए। ऐसे केस में जब एक एंड फिक्स है दूसरा एंड फ्री है तो इक्विवेलेंट लेंथ की वैल्यू रहती है कितनी, दो गुना, टू एल आंसर है इसका, ये टू एल आंसर हो जाएगा, फॉर्मूला वाइज है। वैसे मैं जनरली बता दूं आपको होता क्या है कि अगर इस तरीके से मेरे इधर सपोर्ट लगे हैं और आपका कॉलम में इस तरीके से बकलिंग होगी, यानी एक एंड हो जाए मेरा कौन सा फिक्स, इस एंड को भी फिक्स कर देते हैं और एक इस एंड को भी फिक्स कर देते हैं, दोनों ही एंड अगर मेरे फिक्स हो जाएं, बोथ एंड फिक्स, तो इस केस में मुझे एल ई की वैल्यू मिलती है कितनी, एल बाई टू, राइट। और दूसरा केस कौन सा हो जाएगा, जब एक एंड मेरा फिक्स हो जाए, इस एंड को तो मैंने कर दिया फिक्स और दूसरे एंड को मैंने क्या कर दिया है, हिंज्ड कर दिया है, पिन कर दिया है, तो इस तरीके से बकलिंग होगी इसके अंदर। यहाँ मेरा लोड लगता है पी, ठीक है ना। तो इधर भी लग सकता है, इधर तो फिक्स हो गया ना, इधर तो लोड नहीं लगेगा, ये तो फिक्स कर दिया हमने, इधर से कर दिया है। नीचे भी दिखा सकते हैं आप फिक्स सपोर्ट को, ऊपर लोड दिखा सकते हैं। तो ऐसे केस में जब एक एंड फिक्स हो जाए और दूसरा एंड क्या हो जाए, हिंज्ड हो जाए, उसके अंदर इक्विवेलेंट लेंथ की वैल्यू रहती है L E is equal to L by root two. और एक तो मैंने बता ही दिया कौन सा, जब एक एंड फिक्स हो दूसरा एंड फ्री हो। अब एक ही बचा है जब दोनों ही एंड हिंज्ड हो, जब दोनों ही एंड इस तरीके से हिंज्ड होंगे, ऐसे बकलिंग होगी तो लोड लगेगा पी। तो ऐसे केस में इक्विवेलेंट लेंथ की वैल्यू एल ही रह जाती है, चेंज नहीं होती। यानी एक में एल जब दोनों ही एंड हिंज्ड हो और दूसरा कौन सा, एक एंड हिंज्ड और दूसरा एंड फिक्स, उसके अंदर L E is equal to L by root two. अब दोनों ही फिक्स हो जाएं, L E is equal to L by two. लेकिन आपसे कौन सा पूछा है, जब एक एंड फिक्स हो दूसरा एंड फ्री हो, तो उसके अंदर क्या हो जाएगी, एल ई की वैल्यू टू एल। तो ये आपका फोर्थ आंसर हो जाएगा। तो इसमें आपके चारों सवालों के आंसर आ जाएंगे, कुछ भी पूछ सकता है। देखिए, what is the tensile stress in a rod of cross section 20 mm into 30 mm carrying a axial tensile load of 20 kilo newton. बहुत ही ज़्यादा आसान सवाल है। देखिए, sigma is equal to P की वैल्यू है 20 किलो न्यूटन, 20 किलो न्यूटन को न्यूटन में कन्वर्ट कर दिया तो ये आ गया। उसके बाद देखिए एरिया है, क्योंकि क्रॉस सेक्शन कैसा है, रेक्टेंगुलर है, तो 20 गुना 30 एरिया आ जाएगा। रेक्टेंगुलर का एरिया क्या होता है, लंबाई गुना चौड़ाई, तो 20 से 20 कटेगा, एक हज़ार बटे तीस, एक हज़ार बटे तीस अगर सोल्व करेंगे आप तो आपकी स्ट्रेस की वैल्यू निकल आएगी, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कट जाएंगे आपके, तो ये आ जाएगा आपका, अ, तीन बटे दस आ जाएगा, ठीक है ना, माफ़ कीजिएगा, अ, एरिया हो जाएगा पी बीस किलो न्यूटन है ना, बीस किलो न्यूटन हो गया, ठीक है, और एरिया हो जाएगा बीस गुना तीस, तो बीस से बीस कट गया तो तीस आया, सॉरी तीन सौ हमने गलती से लिख दिया, एक हज़ार बटे तीस आया, तो एक ही ज़ीरो कटेगी, सौ बटे तीन आ गया, सौ बटे तीन आ जाएगा तैंतीस दशमलव तीन तीन, ठीक है, ये थर्ड आपका राइट आंसर हो जाएगा, right. What is the change in Euler's buckling load? Euler's buckling load के लोड के अंदर क्या चेंज आएगा if the diameter of the column is reduced by 10 degree. ऐसा ही सेम सवाल हमने फर्स्ट वीडियो में भी किया था, आप उसको भी ज़रूर देखें, इसको भी मैं बता देता हूँ। मान लीजिए मेरा पहला यूलर लोड था पी ई वन, ठीक है, इसके अंदर डायमीटर की वैल्यू थी डी वन, और अब मैंने बकलिंग लोड जो लग रहा है, सॉरी यूलर लोड कहें या यूलर बकलिंग लोड कहें, एक ही बात है। अब मेरा जो डायमीटर है ना वो पहले वाले से कितना हो गया, दस प्रतिशत कम हो गया है, यानी नब्बे प्रतिशत ही रह गया है, यानी ज़ीरो पॉइंट नाइन टाइम्स रह गया है डी वन का, ठीक है। जब ऐसा हो गया है तो ऐसे केस में हमारा जो यूलर्स बकलिंग लोड है वो कितना रह जाएगा, तो देखिए पी ई वन और पी ई टू का रेशो पूछता है ये जनरली, ठीक है। तो पी ई वन और पी ई टू का जो है रेशो वो कितना रहेगा, तो ये उल्टा रह जाता है आपका, कितना, जैसे ये हो जाएगा डी वन और ये हो जाएगा zero point nine times of D one, माफ़ कीजिएगा, ये ऊपर आएगा zero point nine D one, नीचे खाली डी वन रहेगा आपका, ठीक है ना। तो इसकी पावर जो रहती है वो चार हो जाती है, D two by D one होता है ये, तो डी टू कौन सा हो जाएगा, ये डी टू हो जाएगा, zero point nine D one ऊपर और डी वन नीचे, तो डी वन से डी वन कट जाएगा, zero point nine to the power four करेंगे तो पी ई वन कितने प्रतिशत आ जाएगा, ये फाइनली आएगा आपका सोल्व करने के बाद पी ई वन आ जाएगा zero point six five, zero point six five आ जाएगा, zero point six five value आ जाएगी अब मेरे लोड की, यानी कितने प्रतिशत कम हो गया, अराउंड पैंतीस प्रतिशत आपका बकलिंग लोड के अंदर ड्रॉप आ गया है। ध्यान रहे आंसर आप अगर ऑप्शन में पैंसठ दे रखा हो तो पैंसठ नहीं करेंगे, सौ में से पैंसठ को माइनस करेंगे तो आंसर जो आएगा वो हमारा आएगा। इसको सोल्व कर लीजिएगा, zero point nine raise to the power four, इसको जब आप सोल्व करेंगे तो आंसर आएगा ज़ीरो पॉइंट सिक्स फाइव। ठीक है, तो ये आपका यूजर बकलिंग लोड है। उसके बाद देखते हैं which equation correctly relates the modulus of elasticity in terms of G and K. G और के के टर्म्स में आपने इलास्टिक कॉन्स्टेंट्स का रिलेशन बताना है, तो वो हो जाएगा आपका nine K G upon G plus three K. ये सबसे सिंपल क्वेश्चन था, डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड है। Nine K G by G plus three K जो है सभी इलास्टिक कॉन्स्टेंट्स के बीच का रिलेशन है, बहुत ही बार पूछा जाता है, तो आप इसको याद करके रखें। अब देखिए which formula correctly depicts the elongation in a tapered rod. Tapered rod के अंदर जो है आपका कौन सा फॉर्मूला लगेगा, किसका, एलोंगेशन का। देखिए सबसे पहले अगर आपकी प्रिज्मेटिक बार है, यानी जिसका क्रॉस सेक्शन कैसा है, यूनिफॉर्म है, मान लीजिए सिलेंड्रिकल बार है फ्रंट व्यू में, अगर मैं इसको यहाँ से कट करूँ, चाहे यहाँ से कट करूँ, चाहे यहाँ से कट करूँ, तो मुझे सर्कुलर क्रॉस सेक्शन ही मिलने वाला है। और अगर ये प्रिज्मेटिक ना रही, प्रिज्मेटिक नहीं रहेगी तो क्या हो जाएगा, एक साइड से डायमीटर कम कर देते हैं, एक साइड से ज़्यादा कर देते हैं। मान लीजिए यहाँ डायमीटर है डी वन और यहाँ डायमीटर है डी टू, लंबाई उतनी ही है। अब ये टेपर्ड बार बन गई है, अब ये टेपर्ड बार हो गई है, इधर का डायमीटर डी टू है और उधर का डायमीटर कितना हो गया है, डी वन हो गया है। तो दोनों ही डायमीटर हो जाएंगे अगर, तो मेरे एलोंगेशन की वैल्यू कितनी रह जाएगी। पहले, पहले वाले केस में देखते हैं, पहले वाले केस में तो सिंपल सा रहता है P L upon A E, ये आपने पढ़ा भी होगा। एलोंगेशन जो है प्रिज्मेटिक बार के लिए फॉर्मूला रहता है पी एल अपॉन ए ई, लेकिन यही फॉर्मूला आपका चेंज हो जाता है टेपर्ड बार में, वो क्या रह जाएगा, फोर पी एल, ठीक है, पाई डी वन डी टू, दोनों ही डायमीटर आ जाते हैं, pi D one D two E, ये एलोंगेशन का फॉर्मूला रहता है टेपर्ड बार में। यानी कहने का मतलब यहाँ पे अगर एरिया करूँगा मैं pi by four D square, तो फोर ऊपर चला जाएगा, पाई नीचे, तो ये फॉर्मूला कुछ इस तरीके से बन जाएगा, सेम यही फॉर्मूला रहेगा, four P L upon pi D square E रहेगा। तो वो डी स्क्वेयर इस डी वन डी टू के बराबर होता है। एक सवाल का जवाब और दे देता हूँ, वो भी पूछ लेता है आपसे। तो यहाँ का जो डी स्क्वेयर है डी स्क्वायर जो है वो डी वन डी टू के बराबर रहता है, D one into D two के बराबर, मल्टीप्लाई कर देते हैं डी वन और डी टू को, इसके बराबर रहता है। तो डी की वैल्यू आ जाती है under the root of D one D two, यानी ज्योमेट्रिक मीन के बराबर अगर ये वाला डायमीटर हो गया तो दोनों की एलोंगेशन क्या हो जाती है, बराबर हो जाती है। लेकिन फिलहाल हमसे क्या पूछा है, ये इसका फोर्थ जो है राइट आंसर आ जाएगा, एलोंगेशन है four P L upon pi D one D two E, right. अब देखिए, when a steel column is said to be short, किसी भी स्टील के कॉलम को हम शॉर्ट कब कहेंगे, बेसिक डेफिनेशन वाइज पूछा है, जिसका स्लेंडरनेस रेशियो कितना हो, जिसका स्लेंडरनेस रेशियो अगर 30 से कम है तो उसको बोलते हैं हम क्या, कौन सा कॉलम, शॉर्ट कॉलम। और 30 से लेकर 90 के बीच में रहता है वो रहता है हमारा मीडियम कॉलम, और 90 से 120, 120 से भी ज़्यादा हो जाए तो वो होता है हमारा लॉन्ग कॉलम। तो ये फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, शॉर्टेस्ट कॉलम। एक छोटा कॉलम होता है, एक बड़ा कॉलम। एक छोटा कॉलम जो है वो क्रशिंग के द्वारा आपका फेलियर होता है, और जो बड़ा कॉलम रहता है या मीडियम कॉलम रहता है वो किसकी वजह से आपका हो जाएगा फेल, बकलिंग लोड की वजह से होगा। तो ये था हमारा टॉम और सोम के तीन वीडियो की सीरीज़ है। अराउंड मैंने सिक्सटी टू सेवेंटी क्वेश्चंस कवर किए हैं। उम्मीद करता हूँ आपको सभी में समझ में आ गए होंगे। फिर भी डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, अगर कोई सवाल है तो मैं उसका ज़रूर जवाब दूंगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के साथ जो गवर्नमेंट जॉब्स में पूछे जाएंगे।